करक रासी वालों का आजिका रासी फल यानि की 20 जुलाई 2020 का रासी फल तो नवशकार मित्रों आईए आजिके बेडियों की सुरुआत करते हैं और जानते हैं कि आजिके दिन आपके जीबन में क्या क्या होगा लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 20 जुलाई 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है अमा बश्या नक्छत्र है पुनर वसू पक्ष है क्रिशन पक्ष और दिन है सोम बारे आज के दिन सुर्य उदे हो रहा है पंच बज के 35 मिनट में सुर्य अस्त है शात बज के 18 मिनट में रितू है वर्सा और आज का दिन काल है 13 घंटे 42 मिनट 42 सेकेंड का महिना है स्राबन आज के दिन सुब समय सुरू होता है 11 बज के 69 मिनट एम से 12 बज के 54 मिनट पी एम तक असुब काल सुरू होता है 12 बज के 55 मिनट पी एम से 1 बज के 49 मिनट पी एम तक दुबारा है 13 बज के 49 मिनट पी एम से 4 बज के 34 मिनट पी एम तक राहु काल सुरू होता है 7 बज के 18 मिनट एम से 9 बज के 1 मिनट एम तक और दिसा सूल है पूरब दिसा की ओर इस वीडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का सुभ रंग, सुभ अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें, सुनें और फॉलो करें ताकि आज के दिन आपको कहीं कोई शमस्या नहीं हो लेकिन उसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और इंस्टागराम पे आप मुझे फॉलो कर लें मेरे इंस्टाग्राम का लिंक इस वेडियो के डिस्क्रिप्सन वॉक्स में है तो आप लिंक पर क्लिक करें और मुझे फॉलो करें शब से पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके घर पडिवार के बारे में मित्रों पारिवारिक जीबन के दृष्टी कोन से आपका शमय अच्छा बीतने वाला है आज से पहले अगर आपके घर पडिवार में किसी बिक्ती के शाथ आपका शंबंध खराब हो गया था कमजोर ह तो आज के दिन अपने शंबंध को आप मजबूत करने का प्रयास करें क्योंकि इस काम को करने में आपका भाग्य आपका पूरा सपोर्ट करेगा। वैसे अगर आपके प्रेम शंबंध की ओर देखा जाए तो प्रेम शंबंध के द्रिष्टी कोन से भी आपका शमय सामान ने तोड़ पे सही रहेगा। आज के द्रिष्टी कोन से आपका शमय सामान ने रहेगा। आज के दिन से अगर आप नए काम की सुरुआत करना चाहते हैं तो नए काम को सुरू करने के द्रिष्टी कोन से आपका शमय आपका शाथ नहीं देगा। अगर संभव हो तो आज के दिन से आप नए काम की बिल्कुल भी ना करें इसके बाद है आपका बैवाहिक जीबन तो बैवाहिक जीबन के दृष्टी कौन से आपका शमय अच्छा भी इतने वाला है आज के दिन आपके शामने में अगर कोई परिशानी होती है कोई शमस्या होता है तो आपका जीबन साथी आपका शपोर्ट जयादा करेगा और जीबन साथी के सपोर्ट के वजह से आज के दिन आपके शामने में जो भी परिशानी होगा उस परिशानी का समाधान आप निकाल पाओगे और कहीं कोई शमस्या नहीं होगी इसके बाद है आपका स्वास्त तो श्वास्त के दृष्टी कोन से आपका श शामने से थोरा सा नीचे है आज के दिन जिस काम को करने से आपको मानसिक सांती की प्राप्ती हो जिस काम को करने से आपको खुसी मिले आप वही काम करें अगर आप ऐसा करते हैं तो फिर आपके श्वास्त में कहीं कोई परिशानी कहीं कोई शमस्या नहीं होगा आज के दिन आपके लिए भाग्यशाली अंक है चार यनी की फोर आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है सिलबर और शफेद इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका शमय बहतर और शानदार होगा तो उपाई बहुत ही जियादा शामानी है आज के दिन आप भगबान सुर्ज को तामबे के पात्र से अर्ग दें अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका शमय सानदार हो जाएगा और कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई शमस्या नहीं होगा तो यही था आपके आज के दिन का रासी फल इस बेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और बेडियो को आप हर जगह सेयर कर दें धन्यवाद